Hello friends, welcome to Invest Expert. और आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं Option Trading से रिलेटेड option strategy के बारे में, जहां पे आप उसका यूज करके बहुत अच्छा प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो इस option strategy में आज हम लोग बियर स्प्रेड के बारे में बात करेंगे, जहां पे पुट ऑप्शन का यूज करेंगे, पुट बियर स्प्रेड, और दूसरा है कॉल ऑप्शन का यूज करके बनाएंगे। तो चलिए चलते हैं। उससे पहले आपको बता दूं, अगर आप चैनल में पहली बार आए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आपको लेटेस्ट से लेटेस्ट वीडियो अपडेट होता रहे। और साथ ही साथ लास्ट में कमेंट करके जरूर बताएं कि आपने इस वीडियो से क्या सीखा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हम लोग जो बात करेंगे वो है बियर स्प्रेड के बारे में। तो सबसे पहले बियर स्प्रेड में हम यहाँ पे बात करेंगे bear put spread. Bear put spread क्या होता है फ्रेंड? जैसा कि बुल और बियर, तो बुल में देखा जाए तो बुल मतलब होता है कि मार्केट ऊपर जाने वाला है, बियर में देखा जाए तो मार्केट जो है ब्रेकडाउन होने वाला है, मतलब गिरावट आने वाली है। तो गिरावट आने वाली है तो ऐसी कंडीशन में हम इस स्ट्रेटजी का यूज करते हैं और इस स्ट्रेटजी का यूज करने के बाद जो हमारा लॉस होने वाला होता है वो हमारा ज़्यादा नहीं होता। एक तरह से देखा जाए तो हम अपने लॉस को कन्वर्ट करके प्रॉफिट में ला सकते हैं, या तो हमारा प्रॉफिट बन रहा है तो उस प्रॉफिट को और भी अच्छा प्रॉफिट बना सकते हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, साथ में समझिएगा कि मैंने आपको कैसे बताया, साथ में एग्जाम्पल दे के आपको बताऊंगा। जैसा कि एक निफ्टी का ही हम लोग एग्जाम्पल लेते हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा निफ्टी और Banknifty के ऑप्शन ही ट्रेड किए जाते हैं। ये जो है आप निफ्टी का ऑप्शन हो या Banknifty का ऑप्शन है या तो किसी स्टॉक का ऑप्शन हो, हर किसी ऑप्शन में आप अप्लाई करके देख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे अगर निफ्टी जो है 17,400 के लेवल में ट्रेड हो रहा है, ये निफ्टी का स्पॉट प्राइस है, मैं ये मानता हूँ निफ्टी का स्पॉट प्राइस है। और यहाँ पे जो ऑप्शन है, यहाँ से 17,400 का पी, 17,500 का पी, 17,300 का पी, 17,200, ये मान लेता हूं मैं इसकी स्ट्राइक के बाद जो है निफ्टी का एक तरह से जो स्ट्राइक लेवल है वो है। और यहाँ पे जो प्राइस है, तो निफ्टी में जो प्राइस होती है, मतलब मार्केट ऊपर से नीचे गिरता है तो ऊपर का जो प्राइस होता है वो हाई होता है, जो लोअर का होता है उसकी प्राइस कम होती है। तो यहाँ पे देखिए 17,500 का मैं मान लेता हूँ, यहाँ पे दो सौ पैंसठ रुपये है, इसकी प्राइस दो सौ तीस रुपये है, इसकी प्राइस एक सौ नब्बे रुपये है, इसकी प्राइस एक सौ पचपन रुपये है। ये मैंने सिर्फ एक एजम्पशन किया हुआ है कि प्राइस इतनी हो सकती है, मे भी आप देखोगे तो प्राइस वहाँ पे चेंज मिलेगा। तो इस तरह से जो है प्राइस होंगे।
अब आपको यहाँ पे लगता है कि मार्केट जो है ऊपर से नीचे गिरेगा, 17,400 चल रहा है, तो यहाँ पे मैं 17,400 का पुट ऑप्शन बाय कर लेता हूँ। तो जैसे अगर पुट ऑप्शन आप बाय करते हैं यहाँ पे अगर मार्केट नीचे गिरा तो आपको बहुत अच्छा प्रॉफिट होगा। लेकिन कल मार्केट यहाँ पे गैप अप ओपनिंग हो गई, गैप डाउन की जगह गैप अप ओपनिंग हो गई, या तो मार्केट इस लेवल से नीचे ना जाके ऊपर चला गया तो आपको यहाँ पे लॉस हो सकता है। इस लॉस को बचाने के लिए ही हम यहाँ पे Bear put spread का यूज करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे क्या करना है कि यहाँ पे जो हायर स्ट्राइक प्राइस का है इस पुट ऑप्शन को आपने बाय कर लिया कि मार्केट नीचे गिरेगा, लेकिन आपको ये डर भी है कि कल मार्केट गैप अप ओपनिंग हो सकता है, तो यहाँ पे आप जो लोअर स्ट्राइक का ऑप्शन है इसको यहाँ पे आप सेल करोगे, ठीक है। लोअर स्ट्राइक मतलब जिसकी कीमत कम है, यहाँ पे 230 में आपने बाय किया है और 155 में आप शॉर्ट कर दोगे। जैसे आप शॉर्ट करोगे यहाँ पे तो क्या हो जाएगा, जो आपका अमाउंट लगने वाला है वो यहाँ पे 30 से 35 के, मतलब 30,000 से लेके 35,000 के आसपास प्रीमियम पे करना होगा। तो इस तरह से काम करता है। जैसे जैसे इसकी प्राइस बढ़ेगी, मान लीजिए आपने सोचा था कि मार्केट नीचे आने वाला है, नीचे आ गया, तो यहाँ पे 17,200 की जगह यहाँ पे पहुँच गया, मान के चलिए सत्रह हज़ार, सत्रह हज़ार चार सौ से सत्रह हज़ार चार सौ पॉइंट की गिरावट हुई थी, ऑलमोस्ट डबल के ऊपर चला जाएगा। तो यहाँ पे आपको प्रॉफिट होगा, 230 है तो डबल हुआ तो 230 पॉइंट का प्रॉफिट होगा। यहाँ पे आपको लॉस होगा क्योंकि आपने सेल किया 155 है तो यहाँ पे 155 पॉइंट का लॉस होगा। तो अल्टीमेट देखा जाए तो यहाँ पे जो प्रॉफिट हो रहा है इससे अगर मैं माइनस कर दूं तो वहाँ पे लास्ट में मुझे प्रॉफिट ही रहेगा। लेकिन यहाँ से अगर रिवर्स हो गया तो क्या होगा, यहाँ पे आपको लॉस होगा जिसमें आपने बाय किया है, तो यहाँ का जो लॉस होगा इस लॉस को ये रिकवर कर लेगा, क्योंकि आपने इसको शॉर्ट किया है, शॉर्ट किया है तो ये आपको प्रॉफिट देगा, आपको पूरा लॉस नहीं होने देगा। अगर मान के चले यहाँ पे 17,400 से निफ्टी जो है ऊपर चला गया है ना, 17,500 600 चला गया, नीचे नहीं आया, तो ये भी जीरो हो जाएगा और ये भी जीरो हो जाएगा। तो देखिए अगर 230 रुपये पूरा लॉस जा रहा है तो ये 230 तो गया, लेकिन 155 रुपये से आप पूरा प्रॉफिट कमा लोगे। तो एक तरह से देखा जाए तो आपका पूरा लॉस नहीं होगा। पुट Bear spread का यूज करके लॉस को हम बचा सकते हैं। तो फ्रेंड्स एक तरीका तो ये हो गया, इस तरह से काम करता है। दूसरा हम कॉल ऑप्शन का भी यूज करके प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो यहाँ पे Bear spread में कैसे यूज करते हैं वो भी देख लीजिए। तो देखिए यहाँ पे कैसे यूज करेंगे, यहाँ पे हम जो है कॉल ऑप्शन का यूज करेंगे। ये इसका सेकंड ऑप्शन है। यहाँ पे मान के चलिए जैसे मैंने बोला था 17,400 निफ्टी का स्पॉट प्राइस चल रहा है, तो यहाँ पे 17,400, 17,300, 17,500, 17,600, ये सभी सी हैं इसकी भी प्राइस हम कुछ मान लेते हैं। तो यहाँ पे सी में क्या होता है, नीचे से ऊपर जाता है, तो यहाँ पे इनकी प्राइस ज़्यादा होती है। यहाँ पे दो सौ पैंसठ, यहाँ पे दो सौ तीस, यहाँ पे एक सौ नब्बे, यहाँ पे एक सौ पैंसठ। मैंने ये प्राइस मान लिया, ठीक है। अभी यहाँ पे क्या करना है कि मार्केट नीचे जाने वाला है, क्योंकि हम यहाँ पे बियर स्प्रेड की बात कर रहे हैं, बियर मतलब नीचे जाएगा। तो यहाँ पे जो सत्रह हज़ार तीन सौ का जो कॉल है हायर प्राइस, इस प्राइस को हम कर देंगे सेल। क्या करेंगे, हर प्राइस को सेल करेंगे, जस्ट पुट के उल्टे में ही, जैसे पुट में हमने किया था पुट ऑप्शन में उसका उल्टा करेंगे, सेल करेंगे। और कहीं ये ऊपर भाग गया तो क्या होगा, नुकसान होगा, तो उसकी जगह पे हम यहाँ पे लो प्राइस वाले को बाय कर लेंगे। अगर ये जो है इसके नीचे चला गया तो यहाँ पे ये जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो होगा, तो जीरो होगा तो यहाँ से मुझे फुल प्रॉफिट मिलेगा और इसका लॉस मुझे सहन करना पड़ेगा। तो क्या होगा, यहाँ पे पचहत्तर पॉइंट का डिफरेंस है, तो यहाँ पे जो पचहत्तर पॉइंट है, इस पचहत्तर पॉइंट से मैं प्रॉफिट अर्न कर लूँगा। इसमें भी कंसेप्ट कैसे काम करता है आप समझिएगा। यहाँ पे जैसे मैंने पिछला वाला बताया था आपको, जैसे कि पुट में बताया था सत्रह हज़ार पाँच सौ का पी, सत्रह चार सौ का पी, ये पी बताया, ठीक है। यहाँ पे प्राइस मान लेता हूँ मैं, ये जो है दो सौ, दो सौ पैंतीस, दो सौ सत्तर, सबके बीच में पैंतीस पॉइंट तीस पॉइंट का डिफरेंस है। तो यहाँ पे जो स्ट्राइक है, ये स्ट्राइक है, इसके बीच में कितना हंड्रेड पॉइंट का डिफरेंस है, हंड्रेड पॉइंट का डिफरेंस है। तो ये जो हंड्रेड पॉइंट का डिफरेंस है हमें ये बताता है कि आपको मैक्सिमम पॉइंट जो है, अगर इन दोनों के बीच में आप शॉर्ट करते हो या इन दोनों के बीच में करते हो, है ना, तो यहाँ पे जितने पॉइंट का डिफरेंस होगा वो आपका मैक्सिमम प्रॉफिट होगा, ठीक, मैक्सिमम प्रॉफिट होगा। और इन दोनों के बीच में जितना अंतर है, यहाँ पे पैंतीस पॉइंट का डिफरेंस है, यहाँ पे तीस पॉइंट का है, ये बताता है कि अगर इन दोनों के बीच में आपने वियर स्प्रेड बनाया है तो सौ पॉइंट का मैक्सिमम प्रॉफिट होगा और पैंतीस पॉइंट का मैक्सिमम यहाँ पे लॉस हो सकता है आपके अगेंस्ट गया तो। अगर इन दोनों के बीच में करते हैं सत्रह हज़ार तीन सौ और सत्रह हज़ार पाँच सौ, तो इसके बीच में कितना सिक्सटी फाइव पॉइंट का डिफरेंस है, मतलब सिक्सटी फाइव पॉइंट का यहाँ पे लॉस हो सकता है। और इन दोनों के बीच में दो सौ पॉइंट का डिफरेंस है, मतलब दो सौ पॉइंट का मैक्सिमम प्रॉफिट हो सकता है। तो फ्रेंड्स इस तरह से बियर स्प्रेड काम करते हैं। तो यहाँ पे मैंने Bear Put spread बताया, नॉर्मल कॉल ऑप्शन का भी यूज करके बताया। एक बार सेंसिबल में देख लेते हैं, सेंसिबल में किस तरह से यहाँ पे दिखा रहा है, तो वो भी देखने के बाद आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने सेंसिबल लॉगिन कर लिया है। सेंसिबल में देखिए, अगर आपको जो है अपना दिमाग नहीं लगाना है तो ऑटोमेटिक यहाँ पे दिया होता है, इधर से आप ऑप्शन क्लिक करके इजीली आप वहाँ पे देख के बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने क्या किया था, bearish है मार्केट, मतलब बियर है, तो यहाँ पे bearish मार्केट में हम जो है बनाएंगे। तो यहाँ पे देखिए क्या है, Bear Put spread. तो यहाँ पे अगर मैं क्लिक कर दूंगा तो क्लिक करने पे यहाँ पे देखिए डायरेक्टली आ जाएगा। स्क्रॉल डाउन करता हूँ, हाँ यहाँ पे देखिए आ चुका है। यहाँ पे क्या दिखा रहा है, जैसा कि मैंने बोला था कि जो हायर प्राइस वाला होगा पुट, उसको बाय करेंगे, लोअर वाले को सेल करेंगे। तो यहाँ पे क्या दिखा रहा है, सत्रह हज़ार चार सौ का जो सी ए पी है ये साठ रुपये में है हायर प्राइस में, इसको इन्होंने बाय किया है। ये बाय में क्लिक है एक लॉट। यहाँ पे देखोगे तो लोअर प्राइस मतलब नौ रुपये वाला जो है यहाँ पे सत्रह चार सौ का जो पुट है इसको शॉर्ट किया है, ठीक है। यहाँ पे कितना है, एक है। इसको आप चाहो तो एक दो जितना भी है क्वांटिटी आप बढ़ा सकते हो, लॉट साइज ऊपर नीचे कर सकते हो। तो इस तरह से यहाँ पे है। उसके बाद यहाँ पे देखो तो क्या दिखा रहा है, मैक्सिमम प्रॉफिट आपको जो है सात हज़ार चार सौ पचासी रुपये का हो सकता है। रिस्क मात्र मात्र सिर्फ पच्चीस सौ रुपये का है। और यहाँ पे जो फंड लगने वाला है वो फंड लगने वाला है मात्र तेरह हज़ार का। तो जैसे जैसे इसकी प्राइस जो है आप बढ़ाते जाओगे यहाँ पे, तो ये जो है थोड़ा सा बढ़ता जाएगा, मतलब कि जो आपकी यहाँ पे लगने वाली है फंड नीडेड वो रिक्वायरमेंट बढ़ जाएगी। तो इस तरह से काम करता है फ्रेंड्स। अगर आप यहाँ पे इसको चाहो कि डायरेक्टली आप ZERODHA में ट्रेड कर पाओ तो यहाँ से आप जो है सीधा क्लिक करेंगे ट्रेड ऑल, तो यहाँ पे ट्रेड ऑल में चला जाएगा, ZERODHA में रीडायरेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे जैसे ही आप ऑर्डर प्लेस करोगे, प्लेस ऑर्डर, यहाँ पे ऑर्डर प्लेस हो जाएगा। तो इस तरह से सेंसिबल से भी आप डायरेक्टली ऑर्डर प्लेस कर सकते हो। जैसे मैं यहाँ पे करूँगा प्लेस ऑर्डर, ऑर्डर प्लेस, तो इस तरह से ये काम करता है Bear put spread. तो फ्रेंड्स इस वीडियो में I hope आपको पूरा समझ में आ गया होगा कि अगर मुझे Put spread बनाना है तो कैसे बनाऊंगा और किस तरह से ये काम करता है। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching video.